इस डिवाइस में दोस्तों 6.72 इंचेस का F H D plus ninety hertz refresh rate वाला डिस्प्ले मिलता है। साथ में दोस्तों ये डिवाइस एंड्रॉयड 13 Realme 4.0 stable update के साथ में आती है। पावर के लिए दोस्तों इस डिवाइस में हीलियो जी एटी एट प्रोसेसर मिल जाता है और Realme कैप्सूल नाम का एक स्पेशल फीचर मिल जाता है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे 5000 एम एच की बैटरी मिलती है, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग। इस वीडियो में दोस्तों हम इसका चार्जिंग टेस्ट करने वाले हैं। इस टाइप के आपको चार्जिंग केबल मिल जाती है टाइप सी। यहाँ पे आप देख सकते हो 33 वाट का ये सुपर वूक चार्जर है जो कि Narzo N55 device को चार्जिंग करने के लिए दिया गया है और इसमें 5000 mAh की बैटरी है। देखते हैं कि ये चार्जर 5000 mAh की बैटरी को कितने दिन में चार्ज कर पाता है।
तो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों हमारा सेटअप ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। जो पिन है इसे हम मोबाइल में माउंट कर देते हैं और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो टाइमर है उसे भी मैं स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे हम अलग-अलग टाइम स्टैम्प में आपको बताएंगे कि कितनी बैटरी यहाँ पे चार्ज हुई है। तो फर्स्ट टाइम इस टाइम दोस्तों हमने यहाँ पे पहले 1% लेते थे बट उसमें ज़्यादा चार्जिंग नहीं हो पाती। तो यहाँ पे 5 मिनट बाद हम देखते हैं कि कितनी चार्जिंग है। फर्स्ट टाइम इस टाइम हमारा 5 मिनट है। 5 मिनट में आप देख सकते हो ये 8% तक ही चार्ज हो पाता है। तो भैया यहाँ पे थोड़ी सी जो चार्जिंग है अभी स्लो लग रही है। देखते हैं आगे यहाँ पे क्या ग्रिप पकड़ती है। अगला जो टाइम स्टैम्प है दोस्तों हमारा यहाँ पे 10 मिनट का होने वाला है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 9 मिनट हो चुके हैं। थोड़ा सा कट फास्ट फॉरवर्ड किया है ताकि फटाफट से स्कोर पता चल सके। यहाँ पे दोस्तों 10 मिनट बाद 16% तक ये मोबाइल चार्ज हो जाता है। सुपर वूक चार्जिंग यहाँ पे मिलती है। 5000 एम एच की बैटरी प्रोवाइड की गई है। आफ्टर 15 मिनट अगर आप देखें तो यहाँ पे जो चार्जिंग है आप देख सकते हैं यहाँ पे 23% तक ये मोबाइल चार्ज हो जाता है। थोड़ा यहाँ पे मुझे अभी चार्जिंग जो है स्पीड कम लग रही है, ग्रिप ये नहीं पकड़ पाया है। नेक्स्ट टाइम इस टाइम दोस्तों हमारा यहाँ पे 20 मिनट का हमने लिया है एंड देखते हैं कि आफ्टर 20 मिनट यहाँ पे कितना ये मोबाइल चार्ज हो जाता है। तो आफ्टर 20 मिनट यहाँ पे आप देख सकते हो 30% तक चार्ज हो जाता है। तो 20 मिनट में ये 30% तक ही चार्ज होता है। थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट होना था, 35 तक जाना था, लेकिन कोई बात नहीं। अगला टाइम स्टैम्प हमारा यहाँ पे 30 मिनट होने वाला है। हाफ आवर का जो समय है, Realme ने 29 मिनट में 50% बोला था। आप देखते हैं कि यहाँ पे हाफ आवर में कितना चार्ज होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो मोबाइल है अभी 44% पर ही है। 30 मिनट बाद यानी आधे घंटे बाद ये 44% तक ही है। थोड़ा बहुत टाइमिंग या फिर परसेंटेज इधर उधर हो सकता है। आफ्टर 40 मिनट अगर हम यहाँ पे चेक करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो टाइमिंग यहाँ पे जो परसेंटेज है वो 40 मिनट बाद 57% है। एक चीज़ दोस्तों ध्यान रख लीजिएगा, गर्मी के समय में जो चार्जिंग है वो थोड़ी सी यहाँ पे स्लो ही होती है, एटमॉस्फेयर काफ़ी ज़्यादा हॉट रहता है, तो यहाँ पे चार्जिंग 4-5% इधर उधर हो सकती है। यहाँ पे आफ्टर 15 मिनट अगर हम चेक करें तो 50 मिनट के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो मोबाइल है 70% तक चार्ज हो जाता है। तो वही 70% यहाँ पे मुझे अभी ठीक लग रहा है, थोड़ी सी स्पीड इसने पकड़ा है। आफ्टर 60 मिनट यानी कि 1 आवर में हम अगर चेक करें कि भाई एक घंटे बाद कितनी चार्जिंग होती है, तो एक घंटे बाद Narzo N55 जो है 83% तक चार्ज हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको सुपर वूक चार्जिंग मिलती है 33 वाट की और 5000 mAh की बैटरी को ये चार्ज कर रहा है। अब देखते हैं रिमेनिंग 17% जो बचा हुआ है इसमें ये मोबाइल और कितना यहाँ पे टाइमिंग ले लेता है। आफ्टर 1 आवर 10 मिनट यानी कि टोटल 70 मिनट में हम चेक करते हैं तो यहाँ पे 93% तक ये मोबाइल चार्ज हो जाता है। भाई 7% अभी भी यहाँ पे बचा हुआ है। देखते हैं कि इस 7% को चार्ज होने में और कितना समय लगता है। आफ्टर 1 आवर 15 मिनट में हम अगर यहाँ पे चेक करें तो 1 आवर 15 मिनट में आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो मोबाइल है 99% तक चार्ज हो चुका है। अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे थोड़ा सा ही टाइम अभी यहाँ पे रिमेनिंग है और टोटल यहाँ पे 75 मिनट हो चुके हैं। तो 75 minute 22 second and after दोस्तों 75 मिनट 33 सेकेंड में अगर हम चेक करें तो यहाँ पे ये 100% तक हो जाता है। तो भी यहाँ पे ये बोला जा सकता है कि अप्रॉक्सीमेटली 1 आवर 15 मिनट यानी कि टोटल 75 मिनट इतना इसे टाइम लगता है चार्जिंग होने में। एंड दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको पहले ही बताया एटमॉस्फेयर थोड़ा सा हॉट रहता है तो 5-4% इधर उधर हो सकता है। तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 70-75% पे ये मोबाइल जो है फुल्ली चार्ज हो जाता है। तो भाई ओवरऑल दोस्तों चार्जिंग जो स्पीड है इस प्राइस सेगमेंट में काफ़ी अच्छी है। इस प्राइस सेगमेंट यानी कि four G B sixty four G B variant इसका ऑफर के साथ में 10,299 अप्रॉक्सीमेटली 10,000 में मिल जाता है। तो भैया यहाँ पे इसका जो फर्स्ट सेल है अमेजन के अंदर एटीन्थ ऑफ फरवरी को 12 नून को होने वाला है। आप इसे ग्रैब कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी प्राइसिंग के साथ ये मोबाइल लॉन्च है और काफ़ी सारे फीचर्स भी इसमें मिल जाते हैं। इसका डीप रिव्यू चैनल पे अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से करिएगा और कोई डाउट क्वेश्चन आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।